Hello everyone, good evening to all of you once again. Welcome back on my YouTube channel Learn with Concept by Archana Vishwakarma. Hope you all are good. Now it's me signing in. कैसे हैं आप सभी? बेटर होंगे। चलिए हम बात करते हैं, हम पेडागॉजी क्वेश्चन सीरीज की बात करें तो, तो इससे पहले मैंने पेडागॉजी में जो आपके बीस बाईस सेशन के जितने पेडागॉजी के मेथड्स थे उनके प्रीवियस ईयर के कुछ पेपर्स को अपलोड किया था, आप उसको देख लीजिएगा। अभी हम बात करते हैं न्यू सेशन, ये ट्वेंटी ट्वेंटी वन का पेपर है, दो हज़ार बीस इक्कीस का पेपर है बीएड का, ठीक है। और यहाँ पे अगर हम पेडागॉजी की बात करते हैं तो आज हम उठाते हैं ये pedagogy of a physical science method. तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ग्रुप एल करके दे रखा है और ये फिजिकल साइंस का मेथड का पेपर है। Answer any four questions in which question number one is compulsory. तो यहाँ पे हम फिजिकल साइंस की बात करते हैं जिसमें कि आपको नॉर्मली दे रखा है कि आपको चार क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, जिसमें से क्वेश्चन नंबर वन क्या है आपके लिए कंपलसरी है। किन्हीं चार प्रश्नों के उत्तर दे जिसमें प्रश्न संख्या एक अनिवार्य है। चलिए फटाफट पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन क्या है, write short notes on any two of following. यहाँ पे शॉर्ट नोट्स दे रखा है five into two equal to ten. निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखी है। तो पहला दे रखा है A, why science is useful for our life, हमारे जीवन के लिए विज्ञान क्यों उपयोगी है, इस पर शॉर्ट नोट्स लिखना है। नंबर बी में दे रखा है what is difference between aims and objective, लक्ष्य तथा उद्देश्य में क्या अंतर है, ठीक है, इस पर आपको शॉर्ट नोट्स लिखना है। Now move on the next question. Next में दे रखा है सी, सी वाले पोर्शन में दे रखा है सेमिनार प्रेजेंटेशन, सेमिनार प्रस्तुतिकरण क्या होता है। डी में दे रखा है give suggestions for change in the present curriculum, वर्तमान पाठ्यक्रम में परिवर्तन हेतु सुझाव दीजिए। तो ठीक है, यहाँ पे शॉर्ट नोट्स था जिसमें से चार में से आपको दो करना है। Now move on the question number two. Question number two दे रखा है what is difference between heuristic and project method, clarify uses of both method in the reference of science teaching. Heuristic और योजना विधि में क्या अंतर है, स्पष्ट करें। विज्ञान शिक्षण के लिए दोनों की विधियों की उपयोगिता का वर्णन करें। Number three, describe in detail B S Bloom taxonomy of educational objectives. B S Bloom द्वारा प्रतिपादित उद्देश्यों के वर्गीकरण का विस्तृत वर्णन कीजिए। Number four, what you understand by audio visual aids, why their application is necessary in science teaching. दृश्य श्रव्य सामग्री से आप क्या समझते हैं, विज्ञान शिक्षण में इसका प्रयोग क्यों आवश्यक है। Question number five, define the evaluation, describe the formative to formative and summative evaluation in science teaching. तो आप इसको देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव था यह। अब मूव करते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर मिनट नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में आप देख सकते हैं, ये क्वेश्चन नंबर मूल्यांकन को परिभाषित कीजिए, संरचनात्मक और मूल्यांकन को परिभाषित कीजिए, संरचनात्मक और संकल्पनात्मक मूल्यांकन का वर्णन कीजिए। Question number six, describe in detail meaning and need and importance of lesson plan. ठीक है, तो ये आपका पेपर था, आप इस पेपर को देख लीजिएगा, फिजिकल साइंस का था और जो सेशन है हमारा ये बीस इक्कीस है और टाइम ड्यूरेशन आपका वन एंड हाफ आवर है, पासिंग मार्क्स फोर्टी एटीन है। So thanks for video, now signing off, learn with concept by Archana Vishwakarma.